सोशल मीडिया का जमाना है और इसी सोशल मीडिया से आजकल ये भी पता चलता है कि हवा का रुख किस करफ है राजस्तान में सोशल मीडिया पर जंग शुरू हो चुकी है विधानसभा चुनावों से पहले कोशिश जादा से जादा फॉलोर्स जुटाने की है राजस्तान का सियासी दंगल शुरू हो गया है जमीन के साथ साथ कॉंग्रेस और बीजेपी ये चुनाव सोशल मीडिया पर भी लड़ रही है कॉंग्रेस अपनी योजनाव का आकरमक प्रचार करने में जुटी है अब वो इनाम बाटकर जनता के बीच माहौल बनाने की कोशिश कर रही है गहलोत सरकार ने जन सम्मान वीडियो प्रतियोगिता शुरू की है जिसके जरीए हर दिन 2,75,000 रुपे का नकट पुरुसकार दिया जा रहा है इसके लिए मुख्यमंत्री अशोग गहलोत ने जन सम्मान जैराजस्थान नाम का एक गीड भी टूइट कर शेयर किया है हम जनता की जेब बचा रहे हैं, जनता की मदद कर रहे हैं, उसकी एक इसंकल का हमारा भूका किसी को सोने नहीं देंगे, भूक से किसी को मनने नहीं देंगे, हिलाज के अभाव में किसी की मौत नहीं होगी अब वीडियो कॉंटेस्ट हो रहा है राजस्तान सरकार की योजनाओं को लेकर मुख्य मंत्री को पार्टिसिपेट करवा रहे हैं लोग को बड़ा लोग का सायोग मिल रहा है ऐसे में बीडेपी के पेंट में दर्ग क्यों हो रहा है? हमारी जनता, हमारा परिवार, हमारा कॉंटेस इस प्रतियोगिता में हिस्सा लेने के लिए 30 से 120 सेकंड का विडियो बना कर उसका लिंक जनसमान.राजस्थान.gov.in पर शेयर करना है जनसमान विडियो प्रतियोगिता में पहला पुरुसकार जीतने वाले को एक लाक रुपे का इनाम मिलेगा दूसरा पुरुसकार जीतने वाले को पचास हजार रुपे और तीसरा पुरुसकार जीतने वाले को पच्चिस हजार रुपे सो और विजेताओं को एक एक हजार रुपे का इनाम भी दिया जाएगा बीजेपी इसे लेकर गहलोट सरकार पर हमलावर है नेता प्रतिपक्ष राजेंदर राथोड ने कहा कि किसी भी मुख्यमंतरी ने अपनी महीमा मंडल में इतना सरकारी पैसा खर्च नहीं किया मजबूर है सरकार कि उनकी योजनाएं फ्लोप योजनाएं जनता के पास पहुंच नहीं रही है इसलिए एक तरह से सरकारी धन से पैसा बाट रही है और वीडियो कंटेस्ट कराके और अपनी उन योजनाओं को जिन योजनाओं को लोगों ने सिरी से नकार रखा है जिन योजनाओं का प्रभाव नहीं है उनको मुख्यमंतर जी अब कंटेस्ट में लेकर आए है वीडियो कंटेस्ट में लेकर आए है यह डिजाइन बॉक्स दोजार क्रोड रुपे का जो मामला है चल रहा है सरकारी दिनकाद रुपयोग का उसको और इनको आगे बढ़ा रही है मैं समझता हूँ कि आज तक किसी मुख्यमंत्री जी ने अपनी खुद की महिमा मंदन पर इतनी पैसा कर्शनी किया होगा जिताई करने है यह कोई वोट बेंक के लिए नहीं किया जा रहा है यह जो सरकार की ओजनाय आम जंता तक पहुंचे इसलिए यह केमपेन शुरू किया गया है जादूगर के नाम से मशूर अशोग गहलोत को उम्मीद है कि जन सम्मान वीडियो प्रतियो गिता चुनाओं में उनका जादूट चला सकती है वहीं बीजेपी इसे गहलोत की मजबूरी बता रही है जैपूर से बाल विरेंदर सिंग शेखावत की रिपोर्ट एंडी टीवी इंडिया